नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम HP GK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे। अब HP GK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे और डिटेल से डिस्कस करेंगे। डिटेल से इसलिए डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले एग्जाम में जो है वो हेल्प मिल सके, चाहे वो आपका पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम हो, चाहे वो आपका क्लर्क सेक्रेटरीट का एग्ज़ाम हो या फिर नायब तहसीलदार का एग्ज़ाम हो, डेफिनेटली किसी ना किसी एग्ज़ाम में आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से स्टार्ट करेंगे और हर एक क्वेश्चन को डिटेल से देखेंगे। बोलते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन में Dodra Kwar revolt took place in which year. ये जो डोडरा कवार आंदोलन था ये कौन से वर्ष हुआ था? अब देखो डोडरा कवार आंदोलन जो था वो कहाँ पर हुआ था, कब हुआ था? ये उन्नीस सौ छह में हुआ था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब उन्नीस सौ छह में तो हुआ डोडरा कवार आंदोलन। ये डोडरा कवार है कहाँ पर एक्चुअली प्रेजेंट टाइम में? तो डोडरा कवार प्रेजेंट टाइम में जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था कि डोडरा कवार कहाँ पर है। डोडरा कवार डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ता है। अब उन्नीस सौ छह में जो था ये डोडरा कवार आंदोलन हुआ था। हुआ क्या था मैं थोड़ा सा डिटेल से आपको बताता हूँ। उन्नीस सौ छह में जो था वो बुशहर रियासत का ये डोडरा कवार एक परगना हुआ करता था। इसमें जो था वो किसानों के द्वारा आंदोलन किया गया था। अब किसानों ने जब आंदोलन किया था तो उस टाइम यहाँ के वजीर हुआ करते थे रण बहादुर सिंह। रण बहादुर सिंह ने जो था वो बगावत करके डोडरा कवार परगने को जो था वो रियासत बुशहर से जो था वो स्वतंत्र घोषित कर दिया था। और उस टाइम बुशहर के राजा कौन हुआ करते थे? राजा शमशेर सिंह जो था वो बुशहर के राजा हुआ करते थे। अब शमशेर सिंह की सिचुएशन को जो था वो हैंडल नहीं कर पा रहे थे, जो यहाँ की सिचुएशन थी उसको हैंडल नहीं कर पा रहे थे। और जो रण बहादुर सिंह था उन्होंने एक तो डोडरा कवार को स्वतंत्र घोषित कर दिया और दूसरी तरफ उन्होंने क्या किया, जनता के ऊपर जो था वो बहुत ज़्यादा कर उन्होंने लगा दिया। अब करों का बोझ इतना ज़्यादा था कि किसान जो था असंतुष्ट थे और उन्होंने जो था वो आंदोलन कर दिया। और उन्होंने ये मांग रखी कि जो वजीरी प्रथा है इसको समाप्त किया जाए, ये जो कर इनसे प्राप्त किए जा रहे हैं नए नए उनको भी जो है वो समाप्त किया जाए। तो इस तरह से ये आंदोलन हुआ लोगों के असंतोष असंतोष के कारण आप कह सकते हैं। डोडरा कवार कहाँ पर है ये भी पता चल गया, शिमला में प्रेजेंट टाइम में पड़ता है। और बुशहर रियासत के राजा कौन थे? शमशेर सिंह उस टाइम बुशहर के राजा हुआ करते थे। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से याद रखिए। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए। अब एटीन क्वेश्चन यहाँ पर गलत लिखा गया है। एक्चुअली में क्वेश्चन क्या होना था? क्वेश्चन होना था first governor general of India to visit Shimla. Shimla यहाँ पर होना था, यहाँ पर इन्होंने इंडिया ही दे दिया है। परंतु चलिए हम शिमला को मानकर डिस्कस करेंगे क्वेश्चन को कि पहले गवर्नर जनरल कौन थे जिन्होंने शिमला की यात्रा की थी। एक दिन भी हमने, एक दिन क्या दो तीन दिन पहले ही अभी हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, परंतु उस दिन क्वेश्चन का फॉर्मेट कुछ और था। उस दिन ईयर भी दिया गया था, बड़े अच्छे से क्वेश्चन दिया गया था। आज ईयर नहीं दिया गया है तो हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। उस टाइम शिमला भारत के गवर्नर जनरल जिन्होंने सबसे पहले शिमला की यात्रा की थी वो थे Lord Amherst. Lord Amherst option D जो है वो सही आंसर है। अब लॉर्ड एमहर्स्ट जो था वो उस टाइम शिमला के गवर्नर जनरल हुआ करते, भारत के गवर्नर जनरल हुआ करते जिन्होंने शिमला की यात्रा की थी। ये ईयर कौन सा था? ये एटीन ट्वेंटी सेवन का टाइम था, ये ध्यान रखना है।
कौन सा ईयर था? 1827 1827 ध्यान रखिए। तो बस यहाँ से यही बनता है। अब लॉर्ड कर्जन भी ऑप्शन में दिया गया है। लॉर्ड कर्जन के बारे में आप क्या पढ़ते हैं? आपने पढ़ा है शिमला कालका रेलवे लाइन, तो ये लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो था वो इनॉग्रेट की गई थी। इसके बारे में भी हम थोड़ा सा डिटेल में अभी पढ़ेंगे। लॉर्ड रिपन यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है। लॉर्ड रिपन के बारे में आप क्या पढ़ते हैं? यहाँ पर रिपन हॉस्पिटल भी है, तो रिपन हॉस्पिटल कहाँ पर है? शिमला में स्थित है, ये ध्यान रखिए। और ये जो आपका रिपन हॉस्पिटल है इसकी नींव कब रखी गई थी? 1882 में। 1882 में जो है वो इसकी नींव रखी गई थी। लॉर्ड लिटन ऑप्शन में दिया गया है। लॉर्ड लिटन कौन थे? लॉर्ड लिटन जो था वो अपनी पत्नी के साथ जो था वो पीटरहॉफ में रुके थे। कौन से ईयर में? 1876 में। ये आप ध्यान रखिए, 1876 में लॉर्ड लिटन अपनी पत्नी के साथ पीटरहॉफ में रुके थे, तो ये आप ध्यान रखिए। अभी पीटरहॉफ भी चर्चा में था। पीटरहॉफ क्यों चर्चा में था, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से बता देता हूँ। देखो, जो गवर्नर का रेजिडेंस है जिसको राजभवन जो है वो कहा जाता है। अभी बात चली थी कि राजभवन को जो है वो तोड़ दिया जाएगा और उसको फिर से जो है वो रिनोवेट किया जाएगा, फिर से उसको बनाया जाएगा, ये बात चली। तो कहा गया कि गवर्नर जो है वो कहाँ पर रुकेंगे जाकर, तो बात चली कि गवर्नर जो है वो पीटरहॉफ में जाकर, पीटरहॉफ में जो है उनके ठहरने का इंतजाम किया जाए। एक्चुअली में है क्या, पीटरहॉफ जो है, पीटरहॉफ प्रेजेंट टाइम में एक होटल के रूप में काम कर रहा है, परंतु अभी बात चली है अगर मान लीजिए राजभवन का काम चलता है तो राजभवन से जो है वो गवर्नर को जो है वो शिफ्ट किया जाएगा पीटरहॉफ, ये ध्यान रखिएगा, ये बात चली थी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। नाइनटीन में बोलते हैं founder of Keonthal princely state was. तो क्योंथल राजसी राज्य की स्थापना किसने की थी? अब क्योंथली राजसी राज्य की स्थापना किसने की ये आपको पता होना चाहिए। क्योंथल के अंतिम शासक कौन थे वो भी पता होना चाहिए। पहले इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना राजा गिरिसेन के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर है। कौन से ईयर में राजा ने स्थापना की थी? 1211 ईस्वी में जो था वो इसकी स्थापना की गई राजा गिरिसेन के द्वारा। अब राजा गिरिसेन ने 1211 में इसकी स्थापना की। मैंने एक दिन आपको बताया था कि क्योंथल रियासत जो था वो कौन से ईयर जो था वो फिरोज शाह तुगलक के अधीन आई थी। तो क्योंथल रियासत जो था वो 1379 में जो था वो फिरोज शाह तुगलक के अधीन आई थी। फिरोज शाह तुगलक के बारे में हमने एक और क्वेश्चन क्या पढ़ा था कि फिरोज शाह तुगलक ने जो था वो 1365 में जो था वो क्या किया था, नगरकोट पर जो था वो आक्रमण किया था। ये भी आप ध्यान रखिए। और क्योंथल रियासत के ऊपर वापस आते हैं तो क्योंथल रियासत जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस टाइम क्योंथल रियासत ने जो था वो अंग्रेजों का साथ दिया था और अंग्रेजों का साथ दिया था तो क्योंथल के उस टाइम के जो राणा थे उनका नाम था संसार सेन। संसार सेन को जो था वो उनकी सहायता देने के लिए अंग्रेजों ने सम्मानित किया था राजा की उपाधि देकर, और इनको खिल्लत भी जो था वो प्राप्त प्रदान की गई थी। ये ध्यान रखिए। क्योंथल रियासत के अंतिम शासक कौन थे? अगर क्योंथल रियासत के अंतिम शासक के बारे में आप जानेंगे तो राजा हितेंद्र सेन जो था वो इसके अंतिम शासक थे, तो ये भी ध्यान रख लीजिए। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, बोलते हैं which is executing agency of Mallana two hydro electric power project. तो मल्लाना टू ये जो परियोजना है आपकी, इसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी जो है वो कौन सी है? अब देखो मल्लाना, पहले तो आपको पता होना चाहिए मल्लाना जो है वो ब्यास की सहायक नदी है। बहुत बार हम पढ़ते हैं कि मल्लाना किसकी सहायक नदी है, ये ब्यास की सहायक नदी है। ब्यास नदी जो है, ब्यास नदी को ये पानी प्रोवाइड कराती है। मलाना एक गाँव भी है जहाँ की डेमोक्रेसी जो है वो सबसे ओल्डेस्ट मानी जाती है। मलाना गाँव के बारे में ये भी ध्यान रखिए। अब मलाना दो परियोजना को जो एजेंसी एग्जीक्यूट करती है वो कौन सी है? वो है एवरेस्ट पावर प्राइवेट लिमिटेड। बहुत बार आपने देखा होगा एवरेस्ट पावर प्राइवेट लिमिटेड जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर है। मैंने शायद ये टेलीग्राम पर भी क्यूज करके क्वेश्चन कभी डाला था बहुत पहले, अभी तो खैर ये याद रखिए आपकी M S Everest private limited जो है उसको एग्जीक्यूट करती है। ये कितने मेगावाट की एजेंसी है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, तो ये सौ मेगावाट की परियोजना है। अच्छा, और ये कहाँ पर स्थित है? ये कुल्लू में स्थित है, ये तो आपको पता है। ब्यास नदी की सहायक नदी है मलाना, वो भी आपको पता चल गया। तो ये सब मिलते जुलते क्वेश्चन यहाँ से दो तीन याद रख लीजिए। अगला क्वेश्चन बोलते हैं, Maharaja Agrasen university is located at which place in Himachal Pradesh. जो महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी है, महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? अगर हिमाचल प्रदेश में यूनिवर्सिटीज़ की बात करें कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो ये महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी कहाँ पर आएगी? बद्दी में आएगी। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अच्छा, ये महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी के अलावा और कौन कौन सी यूनिवर्सिटी हैं जो बद्दी डिस्ट्रिक्ट सोलन में पड़ती हैं? एक तो महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी हो गया जिसकी स्थापना जो था वो दो हज़ार तेरह के आसपास की गई थी। एक मानव भारती यूनिवर्सिटी हो गया, ये भी डिस्ट्रिक्ट सोलन में स्थित है। एक महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी हो गया, ये भी डिस्ट्रिक्ट सोलन में स्थित है। मंडी में कौन सी यूनिवर्सिटी है? मंडी में चर्चित परिचर्चित यूनिवर्सिटी अभिलाषी यूनिवर्सिटी जो है वो स्थित है। अभिलाषी यूनिवर्सिटी के अलावा यहाँ पर एक और यूनिवर्सिटी स्थित है, वो है सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी, ये मंडी में स्थित है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और पालमपुर की बात करें तो पालमपुर में श्री साई यूनिवर्सिटी पड़ता है, पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है। बड़ू साहिब की बात करें कि बड़ू साहिब में जो है वो कौन सी यूनिवर्सिटी जो है वो स्थित है, तो बड़ू साहिब में एक यूनिवर्सिटी स्थित है जिसका नाम है इटरनल यूनिवर्सिटी, ये ध्यान रखिएगा, इटरनल यूनिवर्सिटी जो है वो बड़ू साहिब में स्थित है। तो ये जो ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पर कौन कौन सी यूनिवर्सिटी स्थित है वो आप स्पेसिफिक रूप से याद रखिए। बाकी हमारी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो है समरहिल शिमला में, उसकी स्थापना कब की गई थी? उसकी स्थापना 1970 में जो था वो की गई थी। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। एचपीयू की स्थापना कब की गई थी? इसके पहले वाइस चांसलर कौन थे? डॉक्टर रामकरण सिंह जो था वो इसके पहले वाइस चांसलर थे, वो भी आप ध्यान रख लीजिए। तो यही मिलते जुलते क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Spiti is a tributary of which river of Himachal Pradesh. अब स्पीति जो है बोलते हैं हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है। एक वीडियो थी जिसमें मैंने सारी सहायक नदियां आपको बताई थी, तो आपने अगर ध्यान से सुना होगा तो स्पीति जो है वो सतलुज की सहायक नदी है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। सतलुज का वैदिक नाम क्या है? सतुद्री जो है वो सतलुज का वैदिक नाम है। अब सतुद्री सतलुज नदी जो है वो निकलती कहाँ से? सतलुज नदी जो है वो मानसरोवर झील के पास तिब्बत में कहीं से निकलती है। सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर एंटर करती है? तो सतलुज नदी जो है वो सिपकी सिपकी के समीप जो है वो हिमाचल प्रदेश में एंटर करती है।
ये जो आपका सिपकी दर्रा है इसके इसमें भी एंटर करती है, ये भी आप ध्यान रखिए। और सतलुज की और भी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? सतलुज की बहुत सारी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं। सतलुज की सहायक नदियों में मुख्य रूप से कौन कौन सी आती हैं? सतलुज की सहायक नदियों में मुख्य रूप से स्पीति आती है, रोपा आती है, तैंती आती है, यूला आती है, वेंगर आती है, कशांग आती है, कशांग के अलावा शोल्डांग आती है, ज्ञातांग आती है। ये सारी जो है इसकी सहायक नदियाँ हैं, सतलुज की सहायक नदियाँ हैं। सतलुज हिमाचल प्रदेश में कितना किलोमीटर बहती है, ये भी ध्यान रखना है आपको। सतलुज नदी जो है वो हिमाचल प्रदेश में 320 किलोमीटर जो है वो बहती है। 320 किलोमीटर बहने के साथ साथ ये हिमाचल प्रदेश में बहने वाली सबसे लंबी नदी जो है वो मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन का। यहाँ पर बोलते हैं Sangla valley. Sangla valley is also known as, Sangla valley को जो है वो अन्य किस नाम से जाना जाता है? सांगला वैली कहाँ पर स्थित है ये भी पता होना चाहिए। सांगला वैली किन्नौर में स्थित है। मैं बहुत बार बताता हूँ, सांगला वैली को बसपा वैली के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब बसपा वैली के नाम से जाना जाता है सांगला वैली को, ये किन्नौर में स्थित है। पहले तो आप जानिए कि यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है कियारदून घाटी। कियारदून घाटी कहाँ पर स्थित है? ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में स्थित है। इसको पोंटा घाटी के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। यहाँ पर दिया गया है बल्हा घाटी। बल्हा घाटी मोस्ट फर्टाइल वैली है मंडी डिस्ट्रिक्ट, ये ध्यान रखिए। यहाँ पर दिया गया है दून वैली। दून वैली जो है वो डिस्ट्रिक्ट सोलन में जो है वो पड़ती है। और कौन कौन सी वैलीज जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक तो दून वैली हो गया, कुनिहार घाटी हो गया, ये सोलन में स्थित है। इसके अलावा मंडी की आपकी ये जो एक बल्हा घाटी है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि चंबा वैली को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो चंबा घाटी को जो है वो valley of honey and milk भी कहा जाता है, ये ध्यान रखिए। रावी वैली तो इसको कहा ही जाता है, रावी वैली कहने के साथ साथ valley of honey and milk भी जो है वो इसको कहते हैं। आगे पब्बर वैली, पब्बर वैली जो है इसको रोहड़ू घाटी के नाम से भी जो है वो जाना जाता है, तो ये भी ध्यान रखिए, पब्बर वैली को रोहड़ू घाटी भी जो है वो कहते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बोलते हैं Indra Kila mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो इंद्रकिला माउंटेन पीक है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इंद्रकिला माउंटेन पीक की बात हो रही है तो ये कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। कुल्लू में एक ही नहीं बहुत सारी माउंटेन पीक्स जो है वो स्थित है। कुल्लू में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट माउंटेन पीक्स स्थित हैं? कुल्लू में देखो सोलंग पीक स्थित है, सोलंग पीक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये टूरिस्ट प्लेस भी है, तो सोलंग पीक कुल्लू में स्थित है। एक तो आपका इंद्र किला हो गया कुल्लू में स्थित है, पिन पार्वती पीक हो गया ये भी कुल्लू में स्थित है, सित्तीधार कुल्लू में स्थित है, ये ध्यान रखिए। दियो टिब्बा जो है वो कुल्लू में स्थित है, दिब्बी बोकरी पिरामिड कुल्लू में स्थित है, और दिब्बी बोकरी पिरामिड के साथ साथ जो है वो यहाँ पर श्रीखंड भी आता है, तो श्रीखंड का भी ध्यान रखिएगा, श्रीखंड पीक कहाँ पर है, ये भी कुल्लू में स्थित है। अच्छा, कुल्लू के कुछ ऐसे दर्रे भी हैं क्या कोई जो आपको याद रखने चाहिए? तो कुल्लू का एक सारा उंगा दर्रा है जो कुल्लू को स्पीति के साथ जोड़ता है, ये आपको ध्यान रखना है। कुल्लू का पिन पार्वती दर्रा है, पिन पार्वती दर्रा जो है ये भी कुल्लू को स्पीति से जोड़ता है, ये आप ध्यान रखिए।
कुल्लू का एक दर्रा जो है लाइट एग्जाम में बहुत ही बार बार पूछा गया है, ये पूछा गया है दुलची दर्रा। दुलची दर्रा जो है वो कुल्लू को मंडी से जोड़ता है, ये पता होना चाहिए। तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने जान लिए। अगला क्वेश्चन क्या है, बोलते हैं Pori fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. जो पोरी मेला है ये हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर लगता है? हिमाचल प्रदेश के ये लाहौल स्पीति जिले में जो है वो पोरी मेला लगता है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। लाहौल स्पीति में जो है एक तो पोरी मेला आपका लगता है मुख्य रूप से, लाहौल स्पीति में जो है गोछी मेला भी लगता है। गोछी मेला लाहौल स्पीति में लगता है। हालदा फेस्टिवल आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, हालदा फेस्टिवल, ये लाहौल स्पीति में लगता है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में लगता है। एक आपका लदराचा मेला है, लदराचा मेला भी लाहौल स्पीति में लगता है, मुख्य रूप से काजा में मनाया जाता है। लोसर फेस्टिवल बहुत बार पूछा गया है, लोसर फेस्टिवल लोसर बुद्धिस्ट के द्वारा मनाया जाने वाला फेस्टिवल है, लाहौल स्पीति किन्नौर दोनों में ही लगता है, तो ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, बोलते हैं Lakshmi Narayan temple is located at which place in Himachal Pradesh. जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है ये हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? लक्ष्मी नारायण मंदिर की बात करेंगे कि ये कहाँ पर स्थित है। लक्ष्मी नारायण मंदिर डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है, चंबा में स्थित है। अब ये तो आपको पता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है। यहाँ पर चंबा भी ऑप्शन में दिया गया है, भरमौर भी ऑप्शन में दिया गया है, तब आप कंफ्यूज भी थोड़ा सा यहाँ पर हो सकते हैं। अब आप क्या टिक करेंगे? तो जो लोग डेली वीडियो देखते हैं ना, उन्होंने बिल्कुल सही आंसर जो है वो इसका किया होगा, उन्होंने चंबा ही आंसर इसका टिक किया होगा, भरमौर नहीं किया होगा। चंबा में स्थित है, डिस्ट्रिक्ट चंबा है और एग्जैक्टली प्लेस भी जो है वो चंबा ही है। चंबा में चौगान, चौगान जो ग्राउंड है, चौगान मैदान भी चंबा में स्थित है। चंबा शहर जो है वो रावी नदी के किनारे बसा हुआ है। लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है। लक्ष्मी नारायण मंदिर छः मंदिरों का समूह जो है वो है। लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है वो कौन से आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है? ये जो है वो शिखर आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है वो बना हुआ है। इसको बनवाया किसके द्वारा गया था? तो इसको राजा साहिल वर्मन के द्वारा जो था वो बनवाया गया था। राजा, राजा साहिल वर्मन जो थे इन्होंने चंबा शहर की स्थापना भी करवाई थी। तो ये सारे क्वेश्चन आपने यहाँ से ध्यान रखने हैं। और देखो आपको पता है कि वीडियो के लास्ट में जो है वो हम इंपॉर्टेंट दो करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं, वो अभी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाइए अपने टेलीग्राम पर, वहाँ से सर्च कीजिए at the rate all exam thirty one. इस तरह से आपको हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो मिल जाएगा। उन्नीस हज़ार तीन सौ से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए ताकि आने वाले हर एक एग्जाम में जो है वो आपको हेल्प मिल सके। अभी हम डिस्कस करते हैं दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये है कि इंडिया में, इंडिया में जो था वो हाईएस्ट हर्बल पार्क जो था वो इनॉग्रेट किया गया। ये अगस्त महीने के करंट अफेयर हैं, तो अगस्त महीने में ही जो था ये इंडिया का हाईएस्ट हर्बल पार्क जो था वो इनॉग्रेट किया गया। कहाँ पर किया गया? चमोली डिस्ट्रिक्ट में किया गया। चमोली डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर पड़ता है? ये उत्तराखंड में पड़ता है। उत्तराखंड में क्या है? उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी स्थित है, जो कि सबसे पहला नेशनल पार्क है इंडिया का। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो था वो 1936 में जो था वो एस्टेब्लिश किया गया था। ये एक करंट अफेयर का क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया। दूसरा करंट अफेयर का क्वेश्चन सुनिए।
नए प्राइम मिनिस्टर जो था वो बनाए गए मलेश-, मलेशिया के। तो मलेशिया कंट्री के जब नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए तो उनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उनका नाम था इस्माइल सबरी याकूब। इस्माइल सबरी याकूब जो है वो ये आपने ध्यान रखना है। ये नए प्राइम मिनिस्टर जो था वो मलेशिया के अगस्त महीने में जो था वो अपॉइंट किए गए थे। तो ये दोनों करंट अफेयर के क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जाएंगे। और रही बात टेलीग्राम की, टेलीग्राम पर अगर अभी तक भी आप नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से टेलीग्राम अपना ओपन कीजिए, सर्च कर लीजिए at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर आपको हर एक इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिल जाएगी जो आपके एग्जाम में हेल्प करेगी और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.